अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Zulfa's Jahan. आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही yummy orange jam recipe share करूँगी और जो बनाना सबसे आसान है और सबसे सिंपल भी है। तो इसमें मैं थोड़ा सा ट्विस्ट ऐड किया है, थोड़ा सा ट्विस्ट दिया है, जिससे इसका टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन इसका लुक जो होगा बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही बढ़िया। और इसमें कोई प्रिजर्वेटिव, कोई कलर भी इस्तेमाल नहीं होगा। तो चलिए, सबसे पहले मैं इसके लिए मैंने चार संतरे यानी ऑरेंज लिए हैं और उसको पील कर लिया। और इसका जो सफ़ेद वाला हिस्सा है, ये जो रेशे होते हैं सफ़ेद सफ़ेद जो फाइबर की तरह, ये पूरी तरह से हटाना है, क्योंकि ये सब रहेंगे तो एकदम पूरा करवापन आएगा। उसके बाद इसमें से सारा बीजा, जो ऑरेंज का बीजा होता है, ये अच्छे से निकाल देना है, ये बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से सारा मैंने यहाँ पे निकाल लिया, बीजा निकाल लिया। और उसके बाद इस कप के मेजरमेंट से एक कप और एक चौथाई कप हो गया, जितना भी मैंने पील आउट किया था। उसके बाद इसी कप की मेजरमेंट से एक कप चीनी ले लिया। ऑरेंज मीठा था इसलिए एक कप ही ले लिया, अगर खट्टा होता थोड़ा ज़्यादा लेना पड़ता। और सारा चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लिया। और जो ऑरेंज का जो छिलका है, इसका अंदर का सफ़ेद वाला हिस्सा पूरी तरह से अलग कर देना है और इसका भी थोड़ा ऐसे लंबा लंबा काट लेना है, इसका भी जैम में इस्तेमाल होगा। तो इस तरीके से काट लेना है, सफ़ेद बिल्कुल नहीं होना चाहिए, नहीं तो करवापन आ जाएगा। उसके बाद गैस पे कढ़ाई और सारा जो ग्राइंडिंग किया हुआ चीज़ों को इस कढ़ाई में दे दिया और अभी चलाते जाना है। लगातार चलाना नहीं है, इसको बीच बीच में चलाए तो हो जाएगा, क्योंकि चीनी पिघलेगा, उसमें से पानी निकलेगा। और चीनी को आप बिना ग्राइंड किए भी ऐड कर सकते। अभी ऐड कर रही हूँ काटा हुआ संतरे का छिलका और इसको इसी के साथ पकाना है, बॉइल्ड हो जाएगा और बीच बीच में चलाना है। जब घना होने लगेगा तब लगातार चलाना है। और अभी दे रही हूँ दालचीनी के टुकड़े बड़े बड़े और साथ में दे रही हूँ ट्विस्ट के लिए थोड़े से कुटी हुई लाल मिर्च और थोड़ा पार्सली। ये दोनों की वजह से इसका जो लुक है ना बहुत बढ़िया आएगा। और पिंच ऑफ सॉल्ट, मतलब एक चुटकी नमक। मिठास का जो स्वाद है निखार के आता है जब उसमें थोड़ा सा नमक मिलाया जाए, इसी की वजह से चुटकी भर नमक मिला दिया। अभी काफ़ी हद तक सूख चुका है और थोड़ा सा सुखाऊंगी क्योंकि मुझे ज़्यादा दिन तक इसको प्रिजर्व नहीं करना है, इसलिए मैं थोड़ा गाढ़ा करके ही इसको उतारूंगी। लेकिन अगर आपको ज़्यादा दिन के लिए रखना है तो इसको थोड़ा जब पतला रहे तब इसको बंद कर देना है, क्योंकि जब ठंडा होता है तो वो और ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। तो ये लगभग तैयार हो ही गया है। इसमें से मैंने जो दालचीनी का टुकड़ा वो निकाल दिया, लेकिन इसमें कोई मैं कलर का इस्तेमाल नहीं किया।
और कोई प्रिजर्वेटिव भी नहीं दिया। ये पूरी तरह से तैयार हो गया, इतना सुंदर दिख रहा है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी था, बहुत ही यमी था। ये तो मेरा मानिए दो तीन दिन में ही ख़त्म हो गया। अगर आपको ज़्यादा दिन के लिए रखना है तो इसमें लास्ट में आप थोड़ा सा हनी मिला दीजिए या तो थोड़ा सा नींबू का रस मतलब एक नींबू का रस मिला दीजिए ताकि जो चीनी जो है वो क्रिस्टलाइज ना हो मतलब चीनी का दाना ना निकल आए। इसलिए आपको या तो हनी मिलाना है या तो नींबू का रस, कोई भी एक मिलाने से हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को अगर अच्छा लगे तो ये ज़रूर ट्राई करें और मेरे अगले वीडियो का इंतज़ार करें।